हेलो एवरीबड़ी गईस कैसे हैं आप सब उमिद करूँगा सब के सब फिट इन फाइन होंगे तो फ्रेंज एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे यूटीब चैनल में जिसका नाम है टिक निकलवी तो फ्रेंज बारे में अगर सच्चाई जानना चाहते हो each and everything about binary options, strategy और बहुत कुछ अगर यहां से पैसा कमाने की इच्छा आप रखते हो तो करना क्या है सब्सक्राइब करो चैनल को, bell icon को प्रेस करना बिलकुल मत भूलना ताकि latest updates आपको सबसे पहले मिल सकें आज की वीडियो पे आते हैं आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ risk-free trades आपको कैसे मिलेंगे all-in trade में और दूसरी चीज जो सबसे important है वो यह जो और title और thumbnail देखके समझी गए होंगे कि SMA strategy back in all-in trade with new update नई update के साथ हमारी SMA strategy आ गई है फिर से all-in trade के साथ और आज हम उसे use करेंगे और जैसा कि आपको बताया one of my favorite strategy in all-in trade ऐसे में अगर हम use करते है in two-three तो बहुत अच्छी strategy मानी जाती है और आपके भाई ने हमेशा use की है तो आपको पता ही है आप channel पे होंगे आप telegram पे होंगे तो आपको पता ही है कि मैं use करता रहता था यह strategy और इसी से ही मैं live group में trade लिता था और बहुत अच्छी result जो है हमें मिलते थे but unfortunately all-in trade ने यह strategy जो हटा दी थी अपने नई updates के बाद जब उनका anniversary update आया था तो वहां से यह application में से यह जो strategy हो हटा के into two कर दी थी तो हमारी जो strategy जो work out नहीं हो पा रही थी but आप लोगों के feedbacks मेरे दुआरा पहुंचाए गए थे all-in trade के पास और बहुत लोगों के जो feedbacks है आपको पता ही all-in trade के पास feedbacks जाते ही रहते है और finally हमें जो strategy है वो वापस मिल गई है बहुत लोगों के comments भी मेरे पास आते थे कि सर strategy बहुत अच्छे से work out हो रही है क्या हमें वो strategy वापस मिल सकती है तो definitely मैं उनके comment के reply भी एक ही चीज़ से करता था कि अगर आप लोगों के feedback रहे तो कोशिश करूँगा मैं कि यह strategy आपके पास फिर से आए and we are back with this strategy in all in trade आज की वीडियो में यही है लास तक देखना मज़ा जरूरा आने वाला है और वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे अभी आप all in trade का interface मेरे mobile phone में देख पा रहे हैं reason कि मैं अपने PC में नहीं दिखा रहा हूँ आज तो application की बात करते हैं और तूसरी चीज़ अगर PC में मैं चीज़ें दिखाता हूँ आपको तो आप लोगों के ही comments आते हैं कि जादा तर चीज़ें आप mobile से किया कीजिए क्योंकि जादा तर जो users हैं वो mobile friendly हैं, mobile को use करते हैं तो इसी वज़े से आज जो है mobile के साथ है तो अब देखें यहाँ पे मैंने all in trade की application को update कर लिया था यह मैंने update किया था कल रात को लगबग 12 बजे के आस-पास उसके बाद अभी यह interface आपको दिख रहा है तो सबसे पहले risk free trades की बात कर लेते हैं कि risk free trades आपको कैसे मिलेंगी देखें उपर unclaimed rewards या awards दिख रहे हैं 34 तो यहाँ पे मैंने अभी तक 2 reward collect किये थे अभी 36 थे तो मैंने risk free trade 2 collect की थी तो यहाँ पे देखें मेरे पास 6 risk free trade और आ गई है लेकिन dollar 10, 10 dollars की हमारे पास 6 risk free trades है not an issue ठीक है तो आपको यह कैसे मिलेंगी यह चीज़ आपको कैसे मिलेंगी तो आप देखें unclaimed reward पे जाते हैं यानि कि अगर आपने trade की जो anniversary का जो option है अगर उसको use किया होगा वहाँ पे आपने trade ली होगी आपने उनके जो stages है उनको complete किया होगा तो आपको यह चीज़े देखने को मिलेंगी तो यार अब देखें जैसे आप इस पे click करते हो तो यहाँ पे देखें आपको बहुत सारे options मिल जाएंगे Forex का देखें 20% और यहाँ पे देखें race of heroes इन सबको आपको claim करना है अब देखें यहाँ पे से यह आपको risk free trade का भी option मिलेगा मैंने इसे claim कर लिया ठीक है इसको claim कर लिया तो फिर अब देखें यहाँ पे जैसी मैंने इसको claim करें आप देखें आगे चलते हैं आगे और भी आएंगे जितने भी सारे risk free trades होंगे सबको हम claim करेंगे आपने भी अगर इसको use किया होगा तो यहाँ पे आप भी इसे risk free trade को claim कर सकते हैं और आते हैं तो अभी मैंने बाकिया आगे की risk free trade थी वो शायद मैंने claim कर ली थी पहले ही दो options हमारे पास थे तो इस तरीके से आप risk free trades यहाँ पर apply कर सकते हैं और कुछ लोग मुझे पूछते हैं कि अगर हमें हमारा new account है बिलकुल मुझे risk free trade चाहिए तो मैं कैसे कर सकता हूँ तो यहर बिलकुल बताओ आपको thousand dollars minimum invest करने पड़ेंगे तो आपको 10 से 12 risk free trade मिल जाती है hundred dollars की लगबग लगबग sorry hundred की नहीं फिर तो आपको कम की मिलेगी तो आपको risk free trade मिल जाती है वहाँ से आप use कर सकते हैं बाकि all limited आपको ऐसे मौके देता ही रहता है जिसमें आप risk free trade यूज कर सकते हैं आप earn कर सकते हैं यहां से तो अब देखे risk free trade हमारे पास total हो गई है count way 6 I don't know अभी update हुआ या नहीं हुआ देखे मैंने risk free trade collect कर ले थी बट पता नहीं क्यों update नहीं हुआ है शायद ठीक है तो थोड़े time के बाद वो update हो जाएगा तो let's see वो उसका इंतजार करते हैं शायद net का issue है net connectivity ठीक है तो अब यहां पे आज जो है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ sma strategy जो sma पे आते हैं तो यहां पे देखिए थोड़ा से interface जो है all im trade का नया हो गया है change हो गया है update के बाद तो इसमें क्या क्या changes होए है देखिए all im trade के पास feedback जरूर गये होंगे कि हमारा जो पिछला update था उसमें थोड़ी सी कमिया जरूर थी तो इन्होंने वापिस अपना जो update है यानि all im trade का interface है वो पुराने वाला कर दिया है लगबग लगबग पुराने वाला कर दिया है जो changes है वो मैं आपको जरूर बताऊँगा changes देखिए अगर आप यहाँ पे trade history में जाएंगे तो आपको changes साफ साफ दिखाई देगे कि पहले जो हमारी trades थी हम कैसे देख सकते थे graph साथ दिखता था लेकिन अब जो है आपको change अब देखे अब इस तरीके से आपके trade history दिखेगी ठीक है अब इस तरीके से आपके trade history दिखेगी देखे है मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से लेकिन यह आपको PC में सिर्फ दिखता था लेकिन आप Mobile में भी आपके Trade Strategy चेंज हो गई है ठीक है आज Sunday है इसलिए यापे Dash के Market पे हम Trade लेने वाले हैं या कोई और Market चेक करते हैं ठीक है तो यहाँ पे अभी हम Trade लेंगे लेकिन हमारी जो Strategy है वो पहले Apply कर लेते हैं तो भाईया आ गए है हमारे Custom हमाई इंडिकेटर पे ऐसे में आप यहां पे देख पा रहे है add to chart मैंने यहां पे कर दिया है यहां पे 10 की जगा मैं करता हूँ 7 जैसा कि आपको पता है हमेशा से ही यहां मैंने इसको कर दिया है 7 and apply कर दिया है color भी मुझे से change करना होगा तो यहां पे हमारा जो color होगा वो होगा green मैंने apply कर दिया है and second जो है मैं इसको एक बार और ऐसे में apply करता हूँ add to chart ठीक है तो यहां पे add to chart मैंने इसको कर दिया है यह हमारा रहेगा 17 तो यहां पे मैं इसको 17 कर दिता हूँ color जो है हमारा रहेगा इसका yellow तो मैंने yellow कर दिया and then apply colors जो है वो आप अपने हिसाब से customize कर सकते है तो इसके बारे में और अगर आप पूरी वीडियो चाहते है इस strategy पे तो आप एनी previous वीडियो जाके check कर सकते है आपको sma पे पूरा एक described video मिल जाएगा तो वहाँ से जाके उसमें check कर सकते है क्योंकि आज की वीडियो में हम total strategy नहीं check करने वाले just मैं आपको एक trade लिखे दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि किस तरीकी से चीज़े work out करती है तो 24 मैंने आप apply कर दिया है अब जाते है main page पे ये है हमारी sma strategy जो हमें मिल गई है फिर से अब देखे ये किस तरीके से work करती है देखे जब yellow color and red color की जो line है trend lines है green color की trend line उरसे एक curve shape में cut करती है जिस भी direction में तो market अगले continuously कुछ time तक उसी एक direction में रहता है for example देखे यहाँ पे इस एक point पे यहाँ पे time तक फिर down ही है इस तरीके से होगा है अब देखे यहाँ पे अप के लिए गई थी नहीं यहाँ पे clearly आप नहीं किया है दौनों को clear होना चाहिए देखे अब यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे green color की trend line ने दौनों को cross किया और काफी देर तक market जो है downward direction में रहा तो आपको ऐसे situation का wait करना है जैसी आपको ऐसे situation मिलती है देखे अभी अभी की situation के हिसाब से अगले 3-4 minute तक market उपर रहेगा मेरे हिसाब से तो देखे ऐसे situation का आपको wait करना है जैसी ऐसे situation आपको मिलती है मैं 10 dollar की trade यहाँ पर लेता हूँ 3 minute के लिए जो है मैं 10 dollar की trade ले लेता हूँ तो 3 minute के लिए अब मैंने place कर दी है 10 dollar की trade तो मैं बताना चाहँँगा guys देखे जब भी आपको इस तरीकी की situation मिलती है मतलब अभी देखे हैं मैंने यहाँ बहुत ही ट्रेड लेती क्योंकि हमारी strategy पूरी तरीकी से mate नहीं हुए है जैसी आपको इस तरीकी की strategy मिलती है तो आपको trade ले लेनी है ठीक है और आपको जो है weight देखे अभी fluctuations बहुत ज़ादा है क्योंकि market Sunday का market है fluctuations ज़ादा है तो आपको strategy जैसे ऐसे मिलती है आपको graph पे normal तो आपको trade ले लेनी है strategy बहुत अच्छी है बहुत अच्छी strategy है मैं use कर चुका हूँ और आपको भी पता है अगर आप channel के साथ जुडे वे हूँ telegram पे हूँ यार एक चीज़ बताना चाहूँगा telegram पे अभी तक join नहीं होना है चीज़े तो वो आप use कर ही रहे होंगे तो ये तीन मिनट की trade अभी मैंने place की वी है और अभी हमारे पास देखते है कितना time बागी है तो अभी हम देखेंगे हमारे पास लग भग लग भग दो मिनट का time बागी है ये जो आप last trades देख पा रहे हैं मैंने आपको दो दिन पहले trades ली थी आपको पता है मैंने आपको जो graph से trade लेके दिखाई थी अब जब हम comparison कर रहे थे ओलिम्प वर्सिज बैनमो तब ये इतनी बड़ी-बड़ी trades मैंने ली थी और यहापे हम loss कर गए थे आपको याद हो तो तो वही चीज है अब देखे marketing impact बहुत ज़ादा है इस time पर आप चेक कर पा रहे है अभी जो green color की candle है बहुत बड़ी यहाँ पर बनी है green color की candle और बहुत ज़ादा helpful है us for us जैसे कि मैंने कहा strategy जो है अमेशा work करेगी दस में से 8 case में आपकी strategy जो है वो work करने वाली है अब बात करता हूँ कि last video की तो अगर आपने वो video चेक आउट नहीं की है तो इससे previous video है जहाँ पे all imp versus binomo मैंने comparison दिखाय हुआ है live trades और बहुत बड़ी-बड़ी trades करके कि यहाँ पे क्या platforms में difference आता है और अगर हम एक platform से trade लेते हैं तो क्या हम दूसरी platform पे trade लेंगे तो हम हारेंगे या जीतेंगे ऐसा तो नहीं होगा एक trade हम हार जाते हैं दूसरी जीत जाते हैं तो reality test है जरूर चेक करने चाहिए आपको previous video को अगर आपने नहीं देखा है एक minute के लिए थोड़ी strategy जो है market अगर stable हुआ तो बहुत अची बात है नहीं है तो work नहीं करेगी ठीक है तो आप 2 minute, 3 minute, 4 minute के लिए जाओ तो strategy अच्छे से work out आपके लिए करने वाली है अभी हमारे पास सिर्फ 28 seconds बाकी है तो let's see अभी हमारे पास बहुत अच्छे से situation है देखो green color की line देखो trend line और yellow color की और red color की line को cross कर रही है तो market देखो उपर गया यही situation आपको देखनी है जैसे इससे situation मिलती है आपको बस trade ले लेनी है और कुछ भी नहीं है बहुत है simple है तो अभी हमारे पास 6 seconds और है let's see तो probably हम जीत गए है तो इस strategy work out करती है पूरी detailed video मैंने बनाई हुई है आप check कर सकते है प्लेलिस में जाके trading के नाम से होगी बाकी उम्मीद करता हूँ यार वीडियो आपके लिए helpful हुई होगी और olive trade को एक बार फिर से thank you कि users के सुनने के लिए हमारी सुनने के लिए और ये सब आप लोगों के बज़से ही possible हुआ है आप लोगों के feedbacks आप लोगों के suggestions अगर मेरे तक पहुँचते है मुझे जो important लगता है मैं आगे आप लोगों के suggestions पहुँचाता हूँ और कई बार वो है approved भी हो जाते तो thank you so much आपका support आपका love और एक और चीज हैस्टेग technical अभी जरूर use करना यार comment में हैस्टेग technical अभी जरूर use करना तकी जो है पता लगे कि कहां तक आपने वीडियो देखी अगर आप यहां तक वीडियो देखते हो सच्चाई के बारे बता नहीं है उन लोगों तक यह सारी चीज़े पहुँचे और तीसरी चीज यार टेलिग्राम भी जोइन हो जाओ यार अभी तक जोइन नहीं हुए हो तो thank you so much मुलाकात करेंगे next वीडियो